The intermediate X in the reaction. देखिए गाइस, अगर आप उसको गौर से देखो तो फिनोल की reaction हो रही है C H C L three and aqueous N O H के साथ। ये आपकी रीमर टीमन reaction हो गई, ठीक है। रीमर टीमन reaction में ऑब्वियसली आपको पता है जब फिनोल को C H C L three aqueous N O H के साथ reaction करते हो तो phenol converts into this compound, यहाँ पे ऑर्थो पोजीशन में आपका सी एच ओ जुड़ जाता है। It involves the formation of an intermediate called as, अब क्या नाम बोलते हैं उसको, डाइक्लोरोकार्बिन सी सी एल टू, जो कि एक इलेक्ट्रोफाइल होता है, ठीक है। एक छोटी सी मैकेनिज्म दिखा देता हूँ आपको ताकि आपको फिर भी समझ में आ जाए जल्दी से। इसमें कहा है कि जब एक, एक ऐसा इंटरमीडिएट बना है जिसकी जब एन ओ एच और एच के के बनाया reaction करी तो ये बना, तो बेसिकली आपको वो प्रोडक्ट, अ, इंटरमीडिएट जो भी बनेंगे उसको बताना है जो भी एन ओ एच जिसके साथ reaction कर रहा है। ओके, सो ये X देखना है। सो अगर आप देखोगे C H C L three है यहाँ पे, ओ एच नेगेटिव जो एन ओ एच का है वो यहाँ से एच, अ, जो अटैक करता है, और देखिए ये क्या है, C L, C L, C L H, तो ओ एच नेगेटिव यहाँ पे अटैक करता है और ये एक बॉन्ड ये निकल जाता है, ठीक है। ये भी निकला और ये भी निकला, और इसके जो, अ, बेसिकली ये दो इलेक्ट्रॉन है इस पे कार्बन पे रह जाते हैं, तो डाइक्लोरोकार्बिन यहाँ पे बन जाता है, ठीक है। अब क्या है, O H negative again guys ये, अ, जो एच है इसे ले लेगा, ऑब्वियसली फिनोल में से ये एसिडिक एच हो जाता है, और ये नेगेटिव चार्ज है पूरी रिंग पे डिस्ट्रीब्यूट होता है। ओ नेगेटिव के बजाय जो कार्बन है यहाँ नेगेटिव ये ज़्यादा न्यूक्लियोफिलिक होता है, इसलिए हम ऑर्थो वाली पोजीशन पे नेगेटिव चार्ज को एज्यूम करते हैं। समझ आया ना आपको। ओ नेगेटिव यहाँ पे लेके ये बेसिकली ये हो जाता है, देखिए ऐसे नेगेटिव चार्ज, ये डबल बॉन्ड ओ, ठीक है। तब ये क्योंकि एक इलेक्ट्रोफाइल होता है सी सी एल टू, देखिए इसमें क्या होता है एम टी पी ऑर्बिटल होता है, इसलिए इलेक्ट्रोफिलिक, अ, जो नेचर का रहता है, तो ये जोड़ देगा, ठीक है। आगे अगर आप देखें reaction, ये reaction मैकेनिज्म है इसकी, तो ये जब आपका ये वाला प्रोडक्ट बनता है, ठीक है, क्या बना, O negative C H C L two, ठीक है। इसके साथ आप फाइनली ओ एच नेगेटिव की reaction कराते हैं, ठीक है, और बाद में प्रोटोन वोटोन ऐड हो जाता है। तो ये वाला जो है ना बेसिकली प्रोडक्ट आपका, ये वाला, ये आंसर पूछा हुआ है आपसे। ये एक बार मैकेनिज्म आप जो दोबारा से देखना, I hope आपको आती होगी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया, जो आपका ऑप्शन नंबर सी है is your correct answer. एक बार दोबारा से देख लेना गाइस, ठीक है।